नमस्कार दोस्तों, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के प्रेसिडेंट के पद पर बने रहने में मुश्किल से 5 दिन बचे हैं donald trump को, लेकिन जाते जाते उन्होंने एक और नया रिकॉर्ड बना लिया है और वो ये है दोस्तों, अगर आपने सुबह से news देखा होगा आपको पता होगा कि यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव है उसने इंपीच कर दिया है donald trump को। लेकिन donald trump पहले राष्ट्रपति हैं जिनको अपने कार्य के दौरान 2 बार इंपीच किया गया है। यहां पर आप news देख सकते हो, Donald Trump becomes first US president to be impeached twice. तो यहां पर यह पूरा मामला है क्या, क्यों impeachment चलाया गया? और ध्यान रखना है आपको दोस्तों, जिस तरह से हमारे देश में संसद होता है, पार्लियामेंट होता है, 2 हाउसेज होते हैं, Lok Sabha lower house, Rajya Sabha upper house, वैसे ही यूएस के अंदर 2 हाउसेज होते हैं, उसको कहा जाता है congress. एक होता है लोअर हाउस जिसको हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव कहते हैं, एक होता है अपर हाउस जिसको सेनेट कहते हैं। तो जो लोअर हाउस है वहां पर हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, उन्होंने यहां पर इंपीच किया है। अब ये जो मोशन है ये फर्दर जाएगा सेनेट में, तो इसके बारे में हम डिटेल से जानेंगे कि आगे क्या होने वाला है, इससे यहां पर donald trump को आगे और क्या प्रॉब्लम आ सकती है। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों यहां पर हुआ क्या है। तो वेडनेसडे की बात है, आज सुबह ही, मतलब कि आज जब मैं उठा सुबह और आपने भी देखा होगा कि खबर आ रही थी कि यहां पर उनको donald trump को इंपीच किया जा चुका है। तो अमेरिका में तो यहां पर क्या है कि congress की कार्रवाई चल रही थी हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव की, तो ये आया कि सेकेंड टाइम उनको इंपीच किया गया है पूरे अमेरिकन हिस्ट्री में। और यहां पर उनके ऊपर इल्जाम क्या लगाया गया है, इल्जाम ये लगाया गया है incitement of insurrection. Insurrection का दोस्तों मतलब होता है कि सरकार के खिलाफ किसी तरह का विद्रोह कर देना। अब आप खुद सोच के देखो, donald trump तो खुद अपने आप में ही सरकार हैं। तो बेसिकली आपको याद होगा जो capitol हिल में जिस तरह का वायलेंस हुआ था, उनके ऊपर इल्जाम लगाया गया है कि उसको उन्होंने भड़काने की कोशिश की, इंसाइट करने की कोशिश की राइट को, और इसी की वजह से यहां पर हाउस के द्वारा, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के द्वारा impeachment मोशन चलाया गया और यह पास भी हो चुका है। अब थोड़ा सा हम जान लेते हैं impeachment कैसे होता है यूएस के अंदर। अगर आप ये समझ जाओगे तो पूरी कहानी आपको समझ में आ जाएगी, पूरी जो हिस्ट्री है वो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो ध्यान रखिएगा, आपने देखा होगा हमारे देश के अंदर भी impeachment होता है, जैसे कि प्रेसिडेंट के ऊपर को impeachment चलाना है, ऑल्दो भारत के अंदर कभी ऐसा हुआ नहीं है। लेकिन यूएस के अंदर क्या होता है कि एक तो प्रेसिडेंट को यहां पर इंपीच किया जा सकता है congress के द्वारा। आप ध्यान रखिएगा, congress जब मैं बोल रहा हूं तो वहां की संसद की हम बात कर रहे हैं। तो वहां पर प्रेसिडेंट का या फिर कोई भी ऑफिशियल हो उसको भी impeachment के थ्रू हटाया जा सकता है। तो ध्यान रखिएगा, वहां की जो congress है उसके पास काफी ज्यादा पावर दिया गया है कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा कि अगर कोई भी पर्सन ऑफिशियल अगर मिसकंडक्ट करता है, अपने पावर को अब्यूज करने की कोशिश करता है, तो उसके ऊपर impeachment का मोशन चलाया जा सकता है। अब इसमें दो चीज आपको ध्यान रखना है। जैसे मैंने बताया कि अभी हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के द्वारा इंपीच किया गया है, तो यहां पर सबसे पहला जो प्रोसेस होता है वो house of representative से ही स्टार्ट होता है। मतलब कि house of representative के पास सोल पावर है कि वो impeachment का मोशन स्टार्ट कर सके। जब तक house of representative impeachment pass नहीं करेगी तब तक सेनेट कुछ नहीं कर सकती है। तो यहां पर जितनी भी चीजें शुरुआत की जाती हैं वो house of representative से होती हैं। वहां से जब वो पास हो जाता है तो अपर हाउस में चला जाता है, जहां पर सेनेट के अंदर ट्रायल किया जाता है। मतलब कि house of representative में जस्ट चीजों को पास करना है। किसी भी वहां पर लॉ मेकर को लगता है कि अगर impeachment का मोशन चलाना है और अगर वो पास हो जाता है तो यहां पर उसके ऊपर जो है वो पास हो जाएगा और उसके बाद वो सेनेट के अंदर चला जाएगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप देख सकते हो ये house of representative के नंबर्स हैं यूएस के अंदर जो लॉ मेकर्स हैं, जैसे हमारे यहां लोकसभा है वैसे ही वहां पर। तो यहां पर जो मेजॉरिटी चाहिए impeachment के लिए वो था आपका 217, जिसमें आप देख सकते हो 232 लोगों ने यहां पर फेवर में वोट किया कि हमें इंपीच करना है donald trump को, लेकिन 197 में यहां पर खिलाफ वोट किया। तो डेफिनेटली सिंपल मेजॉरिटी चाहिए और ये चीज पास हो गया है। जिसमें आप देख सकते हो जो रिपब्लिकन पार्टी है ये donald trump की पार्टी है। तो रिपब्लिकन पार्टी में भी आप देखोगे दोस्तों उनके खुद के पार्टी के कुछ 10 मेंबर ने यहां पर उनके impeachment के लिए यहां पर वोटिंग किया है। 197 में यहां पर donald trump के फेवर में वोटिंग किया है। तो डेमोक्रेट के 222 वोट प्लस रिपब्लिकन के 10 वोट, टोटल मिलाकर यहां पर 232 हो जाता है और यहां पर इंपीच किया गया है उनको। लेकिन ध्यान रखना है कि यहां से अब ये चीजें कहां जाएंगी, सेनेट के अंदर जाएंगी, अपर हाउस में जाएंगी और वहां पर क्या है, ट्रायल चलेगा। ट्रायल मतलब एक तरह से जुडिशरी का काम करेगा, जैसे जजेस होते हैं, एक तरह से कार्रवाई की जाएगी उनके ऊपर कि उन्होंने क्या एक्चुअल में गलत काम किया है कि नहीं किया है। वो होने के बाद फिर सेनेट के अंदर वोटिंग होगा। लेकिन ध्यान रखना है सेनेट के अंदर 2/3 मेजॉरिटी चाहिए। यहां पर तो क्या था, सिंपल सा मेजॉरिटी चाहिए, 50% से ऊपर चाहिए, लेकिन सेनेट के अंदर 2/3 मेजॉरिटी चाहिए। अगर ऐसा हो गया तब यहां पर किसी भी प्रेसिडेंट को ऑफिस से हटाया जा सकता है। impeachment का मतलब यह नहीं है कि वो ऑफिस से हट जाएंगे। house of representatives ने यहां पर impeachment किया है, लेकिन अगर ये सेनेट में भी पास हो जाता है तब यहां पर donald trump को ऑफिस से हटाया जा सकता है। अब यहां पर थोड़ा सा उनके चार्जेस के बारे में भी बात कर लेते हैं कि जो चार्जेस लगाए गए हैं, जो आर्टिकल ऑफ impeachment है, तो उनके ऊपर डायरेक्ट इल्जाम लगाया गया है कि उन्होंने वायलेंस क्रिएट करने की कोशिश की capitol हिल के अंदर, और यहां पर आपको पता होगा करीब 5 लोगों की एटलीस्ट मृत्यु हो गई है। और यहां पर कई सारे उनके द्वारा झूठ इल्जाम लगाए गए, जैसे इलेक्शन रिजल्ट को लेकर आपने देखा होगा ट्विटर के अंदर लगातार वो बोलते रहे थे इलेक्शन रिजल्ट के बाद भी कि जीत मेरी ही हुई है। तो इस तरह की जितनी भी चीजें हैं दोस्तों, ये impeachment के अंदर शामिल कर दिया गया। इनफैक्ट यहां पर जनवरी 2 का भी बात किया गया, आपको याद होगा कि फोन कॉल किया गया था donald trump के द्वारा जॉर्जिया के सेक्रेटरी को, और यहां पर उनके द्वारा कोशिश की जा रही थी कि जो इलेक्शन का रिजल्ट है उसको किसी प्रकार से ओवरटर्न किया जा सके। तो ओवरऑल जो आर्टिकल ऑफ impeachment है donald trump के ऊपर, यहां पर लिखा हुआ है कि he has gravely endangered the security of United States. आप इमेजिन कर सकते हो कि एक प्रेसिडेंट के खिलाफ ऐसे शब्द किए जा रहे हैं, यहां पर integrity of the democratic system है उसको थ्रेटन करने का इल्जाम लगाया गया है।
इनफैक्ट यहां पर हम चर्चा करना चाहेंगे कि अभी तक यूएस के अंदर कितने प्रेसिडेंट को इंपीच किया जा चुका है। तो ध्यान रखिएगा, donald trump के पहले सिर्फ 2 प्रेसिडेंट थे जिनको इंपीच किया गया था। एक थे एंड्रयू जॉनसन इन 1868, उसके बाद बिल क्लिंटन इन 1998, उसके बाद थर्ड बने थे आपके donald trump. और donald trump को 2019 में किया गया था impeachment एक बार, और ये वापस से सेकंड टाइम किया गया है। लेकिन याद रखना है, किसी भी प्रेसिडेंट को ऑफिस से नहीं हटाया गया था, ये सिर्फ house of representative से पास हुआ। लेकिन जैसा मैंने बताया, सेनेट के अंदर 2/3 वोटिंग चाहिए होती है, तो किसी भी प्रेसिडेंट को ऑफिस से नहीं हटाया गया है। जब तक सेनेट उसको पास नहीं कर देगा तब तक वो ऑफिस से नहीं हटाए जा सकते हैं। इनफैक्ट 2019 दिसंबर में यहां पर donald trump के ऊपर पहली बार जब impeachment किया गया था तो उनके ऊपर दो तरह के इल्जाम लगाए गए थे। एक है आपका अब्यूज ऑफ पावर और दूसरा है congress जो संसद है वहां की, उसको ऑब्स्ट्रक्ट करना। बेसिकली उनके ऊपर 2019 में इल्जाम लगा था कि वो यूक्रेनियन प्रेसिडेंट के साथ मिलकर कुछ ना कुछ बाइडन के खिलाफ यहां पर चीजें लाने की कोशिश कर रहे हैं। बेसिकली उनके ऊपर इल्जाम लगाया गया कि यूक्रेनियन प्रेसिडेंट के ऊपर दबाव डाला जा रहा है donald trump का, ताकि बाइडन के खिलाफ कुछ सबूत लाया जाए, यहां पर उनके जो बेटे हैं उनके खिलाफ कुछ सबूत लाया जाए। तो इस तरह के इल्जाम लगाए गए थे 2019 में। लेकिन 2020 फरवरी में आप देख सकते हो कि सेनेट ने यहां पर कैंसिल कर दिया, मतलब कि impeachment जो प्रोसेस है पूरा वो फेल हो गया सेनेट के अंदर। house of representatives से हो गया था, लेकिन इसी की वजह से वो ऑफिस से नहीं हटाए गए थे। अब यहां पर क्वेश्चन आता है कि जो लेटेस्ट किया गया है अभी house of representative में, अब अगला क्या होने वाला है। तो यहां पर अब डिपेंड करता है कि जो house of representative है कब ये impeachment को ट्रांसफर, ये जो आर्टिकल ऑफ impeachment जो पास हो गया है house of representative में, कब उसको ट्रांसफर किया जाएगा सेनेट में। तो जैसे ही सेनेट के अंदर उसको ट्रांसफर किया जाएगा, भेजा जाएगा, तो सेनेट को हाईएस्ट प्रायोरिटी देनी होगी impeachment के लिए। लेकिन अब आपको यहां पर ध्यान आएगा कि donald trump का कार्यकाल तो सिर्फ 5-6 दिन का बचा है। 20 जनवरी को यहां पर वो अपनी सत्ता जो है वो जो बाइडन को दे देंगे। तो यहां पर आप देखिएगा एक और चीज है कि जनवरी 19 को ही सेनेट को मिलना है। सेनेट अभी इस समय कार्रवाई में नहीं चल रहा है, तो 19 जनवरी को सेनेट यहां पर वापस आएगा, तो तब तक तो बहुत देर हो जाएगी, जाहिर सी बात है। लेकिन अगर donald trump हट भी जाते हैं प्रेसिडेंट के पद पर, उसके बाद भी यहां पर जो सेनेट है उसके अंदर ये ट्रायल चलाया जा सकता है। ऐसा नहीं है कि donald trump प्रेसिडेंट के पद पर हट गए उसके बाद 20 जनवरी के बाद उनका ट्रायल नहीं चलाया जा सकता, उसके बाद भी ट्रायल चलाया जा सकता है। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं कि कई सारे गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के ऊपर यहां पर यह ट्रायल चलाया जा चुका है, लेकिन प्रेसिडेंट के ऊपर कभी इस तरह का ट्रायल नहीं चलाया गया है, यह आपको ध्यान रखना है। तो यहां पर लास्ट में एक क्वेश्चन आता है कि अल्टीमेटली अगर सपोज मैं कहता हूं कि donald trump 20 जनवरी को प्रेसिडेंट पद छोड़ देते हैं, उसके बाद अगर सेनेट के अंदर यह पूरा ट्रायल चलाया जाता है बाई चांस और ये पास हो जाता है, सपोज 2/3 मेजोरिटी से पास हो जाता है, तो ध्यान रखिएगा अगर ऐसा होगा तो इतिहास में पहली बार होगा कि प्रेसिडेंट को सेनेट से भी यहां पर जो है वो पास करा दिया गया है, जो पूरा impeachment का मोशन है, और आगे फ्यूचर में donald trump किसी भी प्रकार का ऑफिस होल्ड नहीं कर सकते, क्योंकि आपको याद होगा एक प्रेसिडेंट के पास दो बार जो है दो टर्म के लिए वो प्रेसिडेंट बन सकता है कोई भी यूएस के अंदर। तो अभी एक ही टर्म के लिए प्रेसिडेंट बने हैं, हो सकता है अगले बार फिर से लड़ सकते हैं ट्रंप। लेकिन अगर ये impeachment मोशन सक्सेसफुल हो गया सेनेट के अंदर भी, तो यहां पर किसी भी यूएस गवर्नमेंट के ऑफिस में वो कार्यकाल नहीं संभाल सकते, ये आपको ध्यान रखना होगा। तो ये है पूरा दोस्तों, I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि पूरा ये मामला क्या चल रहा है यूएस के अंदर। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। जाने से पहले मैं आपके लिए क्वेश्चन लेकर आया हूं, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। भारत के अंदर सपोज मैं कहता हूं कि यहां पर जो गवर्नर होते हैं, सिटिंग गवर्नर है, बाई चांस उनकी मृत्यु हो जाती है बाई चांस, तो उस समय यहां पर उनका जो फंक्शन है कौन डिस्चार्ज कर सकता है, क्या आप मुझे बता सकते हो इन चार ऑप्शन में? इसका जो राइट आंसर मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से आप ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं, स्टोरीज के फॉर्म में आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, StudyIQ app पर जा सकते हैं। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.